हेग गाइस बिद्ध व्रिद्ग में चानल टेक रस ने , तो आज इस वीडिव में मैं आपको अपने यूटूब चैनल के लिए एक प्रोफेशनल प्रेशनल बैनर बनाने के लिए बताने वाले होँ कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने YouTube चैनल के लिए जब बैनर बनाते हैं तो उनके size में problem हो जाता है जब वह banner set करते हैं तो उनके channel का नाम सबसे उपर चला जाता है या फिर photo अलग हो जाता है दिखाई यहीं देता है उन्हें size fit करने में बहुत ज़्यादा problem होता है और banner set करने में भी बहुत ज़्यादा उन्हें problem होता है और तरह लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों से request करते हैं कि भाई मेरे channel का banner बना दो तो आज मैं आपको बहुत ही एगदम simple editing सिखाने वाला हूँ कि आप एक simple editing करके आप अपने channel का banner कैसे बना सकते हो और उन्हें में एक size बताऊंगा उन्हें size कहां से लेना है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि उस size को लेकर कैसे आप उसके अंदर ही editing करके अपने channel का banner एकदम आच्छा और professional बना सकते हो तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि कल के जो winner है उनके channel के मैं नाम बता देता हूँ आप देख लो तो यहां जो फर्स्ट winner है उनके channel का नाम है Indian Blogger Sushmita इनके Channel का मैंने यहाँ फोटो दे दिया है तो जाइए इनके Channel का Link मैंने Description में दे दिया है इनके Channel को Support करिए Like किजिए, Subscribe किजिए और जो Second है Second वले का नाम है Isant Gaming O.P तो जाइए वाई के Channel को Subscribe किजिए, Like किजिए और इने Support करिए इनके Channel का Link मैंने अपने Community Box में दे दिया है और जो Third है उनके Channel का नाम है Technical 300M इस वाई ने कल भी बाजी मारा था और आज भी बाजी मारा है तो जाइए वाई के Channel का Link मैंने Community में दे दिया है तो इनके Channel को Subscribe किजिए, Like किजिए और Share किजिए तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने YouTube Channel के लिए एक Professional Banner कैसे बना सकते हैं तो उसके लिए आपको चलना होगा मेरे Phone के Skin पे और राइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो में भी Promotion Code दिया गया है तो आपको वीडियो एक दम ध्यान से देखना है और Promotion Code आपको बताना है एक Comment Box में Comment करके तो मैं आपके चैनल का भी Promotion कर दूँगा चलिए चलते हैं Phone के Skin पे और देखते हैं कि आप अपने YouTube Channel के लिए एक Professional Banner कैसे बना सकते हैं तो अगर आपको Banner का Size पता नहीं है और Size आपको मिल नहीं पता है अगर Set करते हो तो Size में कुछ गरबड़ी हो जाती है और Banner Set करते हो तो एक अच्छा तरीके से Banner आपका Set नहीं हो पता है तो उसके लिए मैं आपको Size बताऊंगा चले चलते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है कि Phone के Chrome Browser को Open कर देना है और जैसे हैं आप Phone के Chrome Browser को Open करते हों उसके बाद क्या करना है कि यहां पर Search में जाना है और यहां से Search करना है YouTube Channel Banner Size तो मैं यहां Search कर देता हूँ Y-O-U-T-U-B-E YouTube Channel Banner Size यहां जैसे आप देखरों मैंने पहले ही Search मारा हुआ था तो यहां मेरा आ गया है तो यह आपको टाइप कर लेना है और टाइप करने के बाद यहां से Search कर देना है तो मैंने यहां Search कर दे है अब यहां से क्या करना है कि आपको इमेज में चले जाना है यहां से इमेज में आपको चले जाना है आप यहां देख सकते हो कि YouTube Channel Banner बनाने के लिए यहां Size दिया गया है तो कोई भी एक Size आपको यहां से Download कर लेना है जैसे कि मैं यहां से इस Size को यहां से इसे Download करता हूँ तो यहां से इस इस पर क्लिक करे रहना है और क्लिक करे रहोगे तो यहां से Download का Option है तो इसे Download इमेज पर क्लिक कर देना है अब यह Banner का Size आपके Phone में Download हो गया है तो अब मैं क्या करता हूँ कि इसे ले चलता हूँ P-Cart में तो पहले मैं यहां फोटो को open कर लेता हूँ कि यह download का हुआ है तो यह download में है अब मैं इसे यह open कर दिया हूँ अब यहां से मैं इससे share करके ले जलता हूँ इसे पी कार्ट में तो अब आप यहां देख सकते हो कि यह पी कार्ट में आ चुका है तो आप यहां जो देख सकते हो यह जो बुलू वाला आपको कलर दिखाई दे रहा है में यही होता है आपके यूटुब चैनल का बैनर साइज के लिए जितना साइज में यह बुलू कलर आपक गाई सही तरीके से फीट नहीं बैठ पाता है तो आप मैं आपको सिखाता हूँ कि इसको जो लिखा वाई से हटाओगे कैसे तो हटाना नहीं है इस पर एक अपना बैक्राउंड सेट कर देना है तो मैं यहां सिख्या करता हूँ कि एड फोटो पे चले जाना है और एड फोट सबसे एड का ओप्सने तो एड कंप संपिंए चले जाना है तो मैं एड कंप संप्या चुका हूं तो यहां से क्या करने की इसे चोटा कर देना है दुझा करके और यहां से symbol क्या करना है कि इसे यहां से बढ़ा देना है जहां तक आपका blue color दिखाई दे रहा है वहां तक इसे यहां बढ़ा देना है और यहां से इधर वाले पर type करके right side वाले पर type करके यहां जितना दुर में आपका blue color है उतना ही दिर में type कर देना है और यहां से red star में सबसे उपर arrow का एपशन है, तो arrow का एपशन पर क्लिक करके ok कर देना है, तो यह ok हो चुका है, अब इस पीला color का जो आपका banner दिखाई दे रहा है, जितना दूर में आपका पीला color है, यलो पीला color है उतना ही दूर में आपको कुछ नहीं, उससे उपर कुछ नहीं लिखना है, तो मैं अपने चैनल का नाम अगर लिखना जाता हूं, तो मैं यह यहाँ करता हूं? टेक्स्ट पे चले जाना है, और यहाँ से लिख देना है, आपका जो भी चैनल का नाम है, आप लिख सकते हो, टि-e-c-h टेक. र-a-j-n-i-sh अब यहांसे क्या करना है कि सिंपल इस पर छोड़ देना है और यहांसे स्टॉक पर जाना है और इसका बलैक कलर चूज करके और यहांसे इसका amount को बढ़ा देना है ताकि यह साफ साफ दिखाई दे अब यहां से क्या करना है कि side को भी click करके और बढ़ा देना है जितना भी आप बढ़ाना चाहों बढ़ा सकते हो तो ऐसा लएगा साप साप एकदम दिखाई देने लएगा तो अब यहां से क्या करने कि इसे OK कर देना है अब अगर आप इस पर फोटो सेट करना चाहते हो तो अराम से आप कर सकते हो जैसे आप पीक आड में इडिटिंग करके अपना फोटो जिपकाते हो तो यहां से अराम से आप सेट कर सकते हो जैसे कोई भी आपका फोटो है मैं आपको यहां दिखा देता हूं जैसे मेरा यही फोटो है अगर मैं इसको अगर चिपकाना चाहूं तो यहांसे एड पे क्लिक कर देना है फोटो सिलेक्ट करके और यहांसे क्या करने की cut out का जो option है cut out के option में जाना है और यहांसे आउट लाइन पे आउट लाइन को जो आउट लाइन पे जाना है और यहांसे इस फोटो को जूम करके और यहांसे इस पे यहांसे क्लिक करते हुए घुमा लेना है छोड़ना नहीं है याद रखना और यहांसे एकदम अच्छे से आपको कट आउट कर लेना है त तो यहां से ब्रॉस पर स्लेट करना है और जूम करके यहां से जहां भी चूटा है वहां पर कलर मिक्स कर देना है और यहां भी बाल में चूटा हुआ है तो मैं यहां मिक्स कर देता हूं इतना हो गया अब यहां से क्या करना है कि OK पर क्लिक कर देना है तो मैंने यहां क्लिक क करदेना है इस फोटो को यहां से आप छोटा कर सकते हूँ तो मैंने इस यहां से चोटा कर दिया है और जीतना दूर में आप फीट बैठाना चाहते हूँ यहां मेरा अच्छा लग रहा है अब यहां से इसका ata brightness बरहना चाहती हो फोटह पर कि युकी brightness तो अच्छा लग नहीं रहा हैं तो अब लिखना चाहते हूँ आप लिख सकते हूँ और लिखने के बाद यहां से राइट सेर में सबसे उपर जो आयरो का अप्शन है एरो के अप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहां से फिर से एरो के अप्शन पे क्लिक कर देना है और यहां से कट कर देना है जो भी परचा र चुका है अब आप इस फोटो को अगर आप बैनर में अपना सेट करना चाहो तो सेट आराम से कर सकते हो तो बैनर सेट करने के लिए आपको आता ही होगा मुझे आसा है कि आप यूटूबर हैं तो आपको जरूर आता हुगा अगर नहीं आता है तो बैनर सेट करने के लिए अ आपको पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ताकि जब ही में निए वीडियो डालू तो आप तक मेरा वीडियो सबसे पहले पहुंचे चलिए मिलते हैं अगले निए वीडियो में तब तक लिए बाई बाई टाटा